आप सबका chandrakar sir classes में बहुत बहुत स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम लोग बात करने वाले हैं छत्तीसगढ़ शासन के द्वारा सत्र 24-25 में तैंतीस हजार शिक्षकों की जो भर्ती होनी है, उस संबंध में आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं। वहाँ से बड़ी खबर है, बड़ी खबर ये है कि शिक्षक भर्ती के नियम में बहुत बड़ा बदलाव किया जा रहा है। बोले बदलाव क्या है? सबसे पहला बदलाव ये है कि अब प्राइमरी टीचर अर्थात सहायक शिक्षक भर्ती में बीएड डिग्रीधारी फॉर्म नहीं भर पाएँगे। ये बहुत बड़ा बदलाव है। पहले भी ऐसे ही होता था, लेकिन बीच में पूर्ववर्ती सरकार के द्वारा प्राइमरी टीचर के शिक्षकों की भर्ती में बीएड वालों को है ना भरने की इजाज़त दे दिया गया, लेकिन आ, सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद पुनः इस पर बैन लग गया है। अब प्राइमरी टीचर की भर्ती में बीएड वाले फॉर्म नहीं भर पाएँगे। इसके लिए केवल डीएड और डीएलएड ही मान्य होगा। इसी तरह दूसरा सबसे बड़ी खबर यह है कि इस बार मिडिल स्कूल में पहली बार कॉमर्स के शिक्षकों को भी नियुक्त किए जाएँगे। ये सबसे पहली बार है शिक्षक के पदों पर कॉमर्स टीचर की भर्ती होगी। इसके लिए क्वालिफिकेशन होगा बी कॉम प्लस बीएड और टेट। ध्यान दीजिएगा, बी कॉम, बीएड और टेट, टेट उत्तीर्ण होना आवश्यक है। तो इस बार आ, गोल्डन चांस है कॉमर्स आ, वालों के लिए। इस बार उन लोग शिक्षक के पद पर भी अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसे कि आप लोगों को पता है कि अभी 21 जुलाई को टेट का परीक्षा होना है। इसमें भी एक बड़ी खबर है। 21 जुलाई को जो टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट होनी है, उसके लिए भी बड़ी खबर ये है कि पहले डीएड और बीएड दोनों के लोग टेट का एग्ज़ाम देते थे, लेकिन इस बार बीएड वाले भी इसमें अप्लाई नहीं कर पाएँगे। केवल डीएलएड और डीएड जो एडमिशन ले चुके हैं, जो पढ़ रहे हैं और जो निकल चुके हैं, वो सारे स्टूडेंट 21 जुलाई को होने वाले टेट एग्ज़ाम के लिए आवेदन भर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, इसमें भी एक नई खबर आ ही गया है। चलिए अगली बड़ी खबर यह है कि यहाँ पर जो पहली से पांचवी तक जिसको हम लोग प्राइमरी टीचर बोलते हैं, उसके लिए टेट के साथ आप लोगों को अच्छे से पता है डीएड या डीएलएड जरूरी होगा, उसमें बीएड वाले अप्लाई नहीं कर पाएंगे। साथ ही साथ छठवीं से आठवीं तक पढ़ाने वाले टीचर जिसको हम लोग शिक्षक बोलते हैं, उसके लिए बीएड जरूरी होगा। बीएड वाले और टेट वाले भी उसमें अप्लाई कर सकते हैं। जहाँ तक पद का सवाल है, जहाँ तक पद का सवाल है तो इस बार सहायक शिक्षक बोले तो कक्षा पाँचवीं से पहली, अर्थात पहली से पाँचवीं तक पढ़ाने वाले टीचरों, जिसको हम लोग प्राइमरी टीचर भी बोलते हैं, उनकी संख्या है इस बार जो भर्ती होनी है उनकी संख्या है उन्नीस हज़ार एक सौ उनतीस। और दूसरा जो जानकारी है उसके मुताबिक प्रयोगशाला सहायक इसकी संख्या तीन हज़ार दो सौ बारह है। लेकिन इसमें अच्छी बात यह है, इसमें न टेट की ज़रूरत पड़ेगी न डीएलएड की ज़रूरत पड़ेगी। इसमें बारहवीं पास सारे स्टूडेंट आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद टीचर का जो पद है वो कुल अभी जो भरे जाना है वो है छः हज़ार अठहत्तर। इसी प्रकार से एग्रीकल्चर टीचर, कृषि शिक्षक जिसको हम लोग बोलते हैं, उसकी पद संख्या है एक सौ चौंसठ। उसी प्रकार से पीटीआई जिसको हम व्यायाम शिक्षक भी बोलते हैं, उसका पद है एक सौ आठ। इसी प्रकार से ग्रंथपाल की भर्ती जो है वो नहीं हुई है, लेकिन उसके लिए पद है, पता नहीं इस बार खुलेगा या नहीं खुलेगा, लेकिन उसके लिए कुल पद है एक हज़ार आठ सौ चवालीस। इसी प्रकार से लेक्चरर का जो पद है जो इस साल भर्ती होनी है उसकी संख्या है दो हज़ार पाँच सौ चौबीस। इस प्रकार से लगभग तैंतीस हज़ार पदों पर आने वाले सत्र में व्यापम के थ्रू शिक्षकों का नियुक्ति होना है। तो ये वीडियो कैसे लगा? अच्छा लगेगा तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए ताकि नई नई जानकारी आपको इस चैनल के थ्रू मिलता रहे। और और अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कमेंट्स ज़रूर करिएगा। Thank you.